हे गाइस फाइनली जिसका वेट था वो चीज़ आ चुकी है। M I Y S R M I Y fourteen में रिलीज़ हो चुका है और इसमें बहुत सारे आई के फीचर भी आपको देखने को मिलते हैं। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है तो बिना टाइम वेस्ट करे अपन वीडियो को स्टार्ट करेंगे। इसके अबाउट सेक्शन पे आएँगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं miuisr eternity version इसमें अवेलेबल है और एंड्रॉइड वर्जन की बात करेंगे तो इसमें आपको एंड्रॉइड वर्जन थर्टीन देखने को मिल जाता और यहाँ पे सिक्योरिटी पैच फ़र्स्ट जनवरी ट्वेंटी का सिक्योरिटी पैच है और कर्नल एज ऑलवेज पर्फ का है। एनिमेशन इसमें बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है एनिमेशन में कोई भी लैग नहीं मिलता। एनिमेशन बहुत ही ज़्यादा ऑप्टिमाइज्ड है। डिवाइस का डिस्प्ले अगर 120 ट्वेंटी हर्ट्ज पे सेट है तो आपको कुछ इस तरीके से एनिमेशन मिल जाते हैं। और देख सकते हैं यहाँ पे ऐप ओपनिंग क्लोजिंग भी बहुत जल्दी होती तो इसके यूआई से रिलेटेड कोई भी लैग आपको नहीं मिलता। स्टेटस बार की बात करेंगे तो देख सकते हैं कुछ इस तरीके से स्टेटस बार आपको देखने को मिल जाता और इसको आप कस्टमाइज भी कर सकते हैं। यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट थीम्स आप अप्लाई कर सकते हैं। मेरे को यहाँ पे ये थीम अच्छा लगा तो इसलिए मैं इसको अप्लाई कर दिया। ऐसे ही आप बहुत सारे थीम्स अप्लाई कर सकते हैं। डायलर की बात करेंगे तो इसमें आपको एम का डायलर देखने को मिल जाता और इसमें कॉल रिकॉर्डिंग भी सपोर्टेड है। विदाउट अनाउंसमेंट आप इसमें कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं और कॉलिंग का इंटरफेस देख सकते हैं कुछ इस तरीके से है। बैकग्राउंड पे लॉक स्क्रीन का वॉलपेपर भी शो करता। रिसेंट एप्लीकेशन आपको कुछ इस तरीके से मिल जाते हैं। यहाँ पे आईओएस स्टाइल को आप इनेबल कर सकते हैं। मेरा यहाँ पे पहले से इनेबल है। आगे वीडियो में मैं बताता हूँ इसको कैसा इनेबल करना। और विजेट्स की बात करेंगे तो इसमें आपको एम आई फोर्टीन के विजेट्स मिल जाते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं स्मॉल विजेट्स भी अवेलेबल है। और यहाँ पे बहुत सारे चाइना के विजेट्स भी अवेलेबल है। अपन इसके एक्स्ट्रा सेटिंग्स की बात कर लेंगे। डिस्प्ले पे आ जाएँगे अपन। तो यहाँ पे डार्क मोड और व्हाइट मोड बहुत अच्छा वर्क करता। मोड डार्क मोड ऑप्शन पे आएँगे तो यहाँ पे आप पर्टिकुलर ऐप के लिए डार्क मोड सेट कर सकते हैं। ये फीचर मेरे को बहुत अच्छा लगा। और रिफ्रेश रेट की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको 120 ट्वेंटी हर्ट्स 90 हर्ट्स और 60 हर्ट्स देखने को मिल जाता। इतने सारे रिफ्रेश रेट्स पे आप स्विच कर सकते हैं। वॉलपेपर एंड पर्सनलाइजेशन पे आएँगे तो यहाँ पे आपको ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाता और ये बहुत अच्छा वर्क कर रहा। इतने सारे प्रीसेट्स भी इधर अवेलेबल है। लाइब्रेरी में आएँगे तो यहाँ पे आपको एम आई वाई फोर्टीन के वॉलपेपर्स मिल जाते हैं और यहाँ पे इतने सारे वॉलपेपर्स अवेलेबल है। लेक वॉलपेपर्स का सपोर्ट भी इसमें आपको देखने को मिल जाता और यहाँ पे इफेक्ट्स का ऑप्शन भी मिल जाता। देख सकते हैं यहाँ पे नोटिफिकेशन आई तो कुछ इस तरीके से इफ़ेक्ट आता। होम स्क्रीन पे अपन आ जाएँगे तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट लॉन्चर शो नहीं कर रहा। देख सकते हैं क्रैश कर रहा। एनिमेशन स्पीड आप सेट कर सकते हैं, एनिमेशन रेट आप सेट कर सकते हैं और यहाँ पे home screen app drawer classic और लाइट मोड पे आप सेट कर सकते हैं। ऑलवेज शो क्लॉक का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता, अनलॉक एनिमेशन मिल जाता और यहाँ पे स्क्रीन के लेआउट्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। मैक्सिमम नाइन क्रॉस सिक्सटीन तक लेआउट्स है और यहाँ पे गूगल सर्च बार स्टाइल्स के थीम्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। और यहाँ पे मैं पहले से गोरे मोनेट पे सेट कर रखा हूँ। देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरीके से गूगल सर्च बार है। सर्च बार ब्लर का ऑप्शन मिल जाता और डॉक को भी आप इसमें इनेबल कर सकते हैं। बहुत सारे फीचर्स इसमें आपको मिलते हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप। और हाइड ऐप आइकॉन्स का ऑप्शन मिल जाता। अरेंज आइटम्स एंड रिसेंट्स पे आएँगे तो यहाँ पे आप आईओ स्टाइल को इनेबल कर सकते हैं। इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर दो। और यहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट वर्टिकल पे सेट रहता तो आप हॉरिजॉन्टल पे इसको सेट कर दो। और बहुत सारा कस्टमाइजेशन आप इसमें कर सकते हैं। ब्लर को आप इधर इनेबल कर सकते हैं।
और क्लियर बटन के स्टाइल्स आपको मिल जाते हैं। मेमोरी स्टेटस को यहाँ पे आप इनेबल कर ले सकते हैं। बैटरी पे आ जाएंगे अपन तो कस्टम रोम का बैटरी बैकअप बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। इसमें कोई भी मेरे को ड्रेन इशू देखने को नहीं मिला। अगर आप लाइट यूज़ करें तो भी बैटरी बैकअप अच्छा रहता और अगर हैवी टास्क कर रहे तो भी बैटरी बैकअप बहुत अच्छा मिलता। इसमें फास्ट चार्जिंग भी सपोर्टेड है, फुल्ली थर्टी थ्री वॉट्स पे इसको आप चार्ज कर सकते हैं। विद इन वन आवर में ये हंड्रेड परसेंट चार्ज कर देता। एडिशनल सेटिंग पे आएंगे तो यहाँ पे मेमोरी एक्सटेंशन आप थ्री जीबी तक इसको एक्सटेंड कर सकते हैं। और यहाँ पे किड स्पेस का ऑप्शन मिलता, बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। टैपलेस का ऑप्शन भी अवेलेबल है। इसमें आपको क्या क्या कस्टमाइजेशन मिलता है वो अपन देख लेंगे। आप miuisr customization पे अपन आ जाएंगे तो यहाँ पे आपको लैब स्टाइल्स देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे तीन लैब स्टाइल्स हैं और कंट्रोल सेंटर के स्टाइल्स भी आपको इसमें देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पे डिफॉल्ट में रख के बता देता हूँ, ये अप्लाई नहीं होता। यहाँ पे अप्लाई चेंजेस वाले ऑप्शन को इनेबल करना पड़ता तो एक बार रिस्टार्ट होता और चेंजेस अप्लाई हो जाते। देख सकते हैं यहाँ पे डिफॉल्ट कंट्रोल सेंटर पे अपन आ गए। कॉन्सेंट्रिक अपन रख के देख लेंगे। अप्लाई चेंजेस वाले ऑप्शन को और एक बार अपने को इनेबल करना पड़ता तो देख सकते हैं यहाँ पे कॉन्सेंट्रिक कुछ इस तरीके से है। अपन एस्थेटिक भी रख के देख लेंगे तो देख सकते हैं एस्थेटिक कुछ इस तरीके से मिल जाता। मेरे को ये बहुत अच्छा लगा। और यहाँ पे एस्थेटिक सेंटर भी अवेलेबल है। यहाँ पे जितने भी टाइल्स है सेंटर पे आ जाते हैं। अगर कंट्रोल सेंटर पे मॉनिटर होना है तो इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर दो। वॉल्यूम पैनल पे मॉनिटर होना है तो इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर दो। मॉनिटर ऐप आइकॉन का ऑप्शन मिल जाता। ब्लर को आप डिसेबल कर सकते हैं और यहाँ पे टाइल्स को आप पेंट कर सकते हैं। यहाँ पे इसको इनेबल कर देने के बाद देख सकते हैं इतने सारे ऑप्शंस इनेबल हो जाते हैं। इसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं और टॉगल्स को भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं। सीक बार को भी आप कस्टमाइज कर सकते हैं। स्टेटस बार को भी कस्टमाइज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको चार्जिंग एनिमेशन मिल जाते हैं। फ्लो ग्लो वेव अवेलेबल है और यहाँ पे इतने सारे ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। लॉन्चर कस्टमाइजेशन पे आएंगे तो यहाँ पे आप ऐप्स को डाउनग्रेड कर सकते हैं। जीपीयू ट्यूनर का ऑप्शन मिल जाता। नेविगेशन बार के कस्टमाइजेशन आपको मिल जाते हैं। इतने सारे स्टाइल्स हैं। बैटरी कस्टमाइजेशन पे आएंगे तो यहाँ पे स्टाइल्स आपको मिल जाते हैं। बैटरी के इतने सारे स्टाइल्स अवेलेबल है। सिग्नल आइकॉन स्टाइल्स भी आपको मिल जाते हैं और वाईफाई आइकॉन स्टाइल्स भी अवेलेबल है। वोल्टी कस्टमाइजेशन पे आएंगे तो वोल्टी आइकॉन्स मिल जाते हैं, वो वाईफाई आइकॉन्स भी मिल जाते हैं। मिसलिनियस पे आएंगे तो यहाँ पे थीम ऐप सर्वर का ऑप्शन मिल जाता। चाइना, इंडिया, इंडोनेशिया, रशिया इतने सारे सर्वर्स पे आप स्विच कर सकते हैं। अगर आपको टॉप पे miui अकाउंट इनेबल करना है तो इस वाले ऑप्शन को इनेबल कर दो। और सिक्योर ऐप स्क्रीनशॉट का ऑप्शन मिल जाता, जो रेस्ट्रिक्टेड ऐप्स रहते हैं उसमें आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। और यहाँ पे स्पूफ गेम का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता, जितने भी गेम्स है उसमें हाई एफपीएस अनलॉक हो जाता। यहाँ पे देख सकते हैं नीचे मेंशन है PUBG, Call of Duty, Apex Legend, ये सारे गेम्स में हाई एफपीएस इनेबल हो जाता। सेफ्टी नेट की बात करेंगे तो यहाँ पे safety net by default failed है, इसमें आप बैंकिंग एप्लीकेशन रन नहीं कर सकते, लेकिन आप सेफ्टी नेट फिक्स मॉड्यूल को यहाँ पे यूज कर सकते हैं सेफ्टी नेट फिक्स करने के लिए। बात करेंगे इधर अपन डिवाइस सर्टिफिकेशन की तो यहाँ पे डिवाइस इज नॉट सर्टिफाइड है, स्क्रीन पे देख सकते हैं डिवाइस इज नॉट सर्टिफाइड। और गीकबेंच फाइव के स्कोर्स अपन चेकआउट कर लेंगे। देख सकते हैं यहाँ पे सिंगल कोर 549 और मल्टी कोर 1762 है। स्कोर्स यहाँ पे बहुत ज्यादा अच्छे हैं। और D R N info wide one L one इसमें आपको देखने को मिल जाता। देख सकते हैं यहाँ पे सिक्योरिटी लेवल इस एल वन। रैम मैनेजमेंट भी अपन चेकआउट कर लेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं फिफ्टी नाइन परसेंट तक रैम मैनेजमेंट है। बहुत अच्छा यहाँ पे रैम मैनेजमेंट है, रैम बहुत कम कंज्यूम हो रहा। और इसमें आपको लीका कैमरा इनबिल्ट देखने को मिल जाता। यहाँ पे सारे फीचर्स वर्क करते हैं देख लेंगे अपन। पोर्ट्रेट वर्किंग है, नाइट भी यहाँ पे बहुत अच्छा वर्क कर रहा।
64 मेगापिक्सल भी वर्किंग है और यहाँ पे स्लो मोशन भी चेक कर लेंगे अपन। देख सकते हैं स्लो मोशन भी बहुत अच्छा वर्क कर रहा और वीडियो रिकॉर्डिंग आप इतने सारे एफपीएस पे रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे फोर के सिक्सटी एफपीएस वर्क नहीं करता। फ्रंट कैमरा भी देख सकते हैं वर्किंग है, तो कैमरा के सारे फीचर्स वर्किंग मिल जाते और गूगल फोटोज में स्पूफिंग आपको अनलॉक मिल जाती। स्क्रीन पे देख सकते हैं स्पूफिंग अनलॉक्ड है। सीपीयू थ्रॉटलिंग पे आप ग्राफ इधर देख सकते हैं, यहाँ पे maximum G P S one lakh fifty four thousand, average G P S one lakh forty five thousand और minimum G P S one lakh twenty two thousand G P S देखने को मिल जाता। परफॉर्मेंस रोम का बहुत ही ज्यादा अच्छा है। देख सकते हैं यहाँ पे सीपीयू थ्रॉटल नहीं हुआ, ग्राफ यहाँ पे ग्रीन ही है। अपन अब इसमें गेमिंग भी करके देख लेंगे। यहाँ पे गेम टर्बो का इंटरफेस आप चेकआउट कर लो। वॉइस चेंज और टाइमर का ऑप्शन मिल जाता। यहाँ पे बैलेंस और परफॉर्मेंस मोड आप सेट कर सकते हैं और फ्लोटिंग विंडोज भी देख सकते हैं वर्किंग है। ग्राफिक्स पे आएंगे तो यहाँ पे आपको 90 एफ पी एस अनलॉक मिल जाता। आप हाई एफ पी एस पे गेमिंग कर सकते हैं। एक मैच में आपको खेल के बता देता हूँ, गेम प्ले में कोई भी आपको लैग नहीं मिलता। यहाँ पे स्टेबल आपको 60 एफ पी एस देखने को मिल जाते। देख सकते हैं जैसा मैं टी डी एम खेल रहा हूँ तो कोई भी इधर मेरे को लैग देखने को नहीं मिल रहा। गेम प्ले बहुत ही ज्यादा स्मूथ है। अगर आप मैचेस वगैरह खेल रहे हॉट ड्रॉप्स लेते तो थोड़े से फ्रेम ड्रॉप्स मिलते, लेकिन टी डी एम गेम प्ले बहुत ही ज्यादा स्मूथ रहता। ये कस्टम रोम डेली यूज के लिए बेस्ट है। miuisr के रोम बहुत ही ज्यादा अच्छे रहते और मेरे को पर्सनली बहुत अच्छे लगते। सिर्फ यहाँ पे एक ही इशू है सेफ्टी नेट फिक्स का, अब उसको मैजिक से हाइड कर सकते। फ्लैश करने का सेम मेथड है, जैसा अपन नॉर्मल custom ROMs को फ्लैश करते सेम वैसे ही करो। फर्मवेयर यहाँ पे फ्लैश मत करो, इसमें फर्मवेयर ऑलरेडी इंक्लूडेड है, डोंट फ्लैश फर्मवेयर। तो वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, नोटिफिकेशन को ऑल पे कर दो। तो अपन ये वीडियो को अब एंड करेंगे। See you in the next video.